उन्नीस में बैंकरप्ट हो चुकी Kia ने साल 2019 में एक बड़ा ही रिस्की डिसीजन लिया था, जो था India जैसी हाईली कॉम्पिटिटिव मार्केट में एंटर करना। लेकिन यहाँ पर ना सिर्फ वो सफल हुई, बल्कि सिर्फ तीन सालों के अंदर टोयोटा, होंडा और रेनॉल्ट जैसे बड़े-बड़े ब्रांड्स को पीछे करते हुए India की fifth most popular auto brand बन गई। लेकिन कैसे? आखिर इस कंपनी ने ऐसी कौन सी स्ट्रेटजीज अपनाई कि जिस कॉम्पिटिटिव मार्केट में जनरल मोटर्स, फिएट और फोर्ड जैसे ग्लोबल जायंट्स सर्वाइव ही नहीं कर पाए, वहां पर Kia आते ही छा गई। और आखिर क्या वजह है कि पैंडेमिक के दौरान जहां पूरी ऑटोमोटिव इंडस्ट्री लॉसेस फेस कर रही थी, वहीं Kia का प्रॉफिट बढ़ता ही जा रहा था। आइए डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, Kia के इतिहास पर एक नजर डालें तो इसकी शुरुआत 9 जून 1944 को क्यूंगसुंग प्रेसिजन इंडस्ट्री के नाम से हुई थी, जहां बाइसिकल पार्ट्स और स्टील ट्यूब बनाए जाते थे। 1951 में इसने सैमचुली नाम से कोरिया की फर्स्ट डोमेस्टिक बाइसिकल को प्रोड्यूस किया और आज ये कोरिया की लार्जेस्ट बाइसिकल मैन्युफैक्चरर और रिटेलर है। साल उन्नीस सौ बावन में क्यूंगसुंग प्रेसिजन इंडस्ट्री का नाम बदलकर Kia इंडस्ट्रीज कर दिया गया। इसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में इसने अपनी पहली मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चर करी, जिसे लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया। उन्नीस सौ बासठ आते आते Kia ने ट्रक्स बनाने शुरू कर दिए और उन्नीस सौ चौहत्तर में ये कार्स के सेगमेंट में एंटर करती है। अब कार में मिली सफलता को देखते हुए Kia ने खुद को ग्लोबली एक्सपैंड करने का सोचा और शुरुआत की कतर से। यहाँ भी Kia की कार्स को लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया, जिसके बाद इस कंपनी ने अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और इन जैसे कई देशों में अपनी व्हीकल्स को एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, जिनमें Kia प्राइड, Kia सेफिया और स्पोर्टेज जैसे बेहतरीन कार्स शामिल थीं। Kia उस समय अपने बहुत ही सुनहरे दौर से गुजर रही थी और एक से बढ़कर एक बेहतरीन कार्स मार्केट में लॉन्च करते जा रही थी, जिसके चलते धीरे-धीरे कोरिया सहित ग्लोबल मार्केट में भी इसका प्रेजेंस स्ट्रांग होने लगा। लेकिन फिर आया साल उन्नीस सौ सत्तानवे, जो Kia मोटर्स के लिए बहुत ही चैलेंजिंग टाइम था। उस वक्त एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से Kia कार्स की सेल्स बहुत ही ज्यादा डाउन होने लगी थी, जिसका इस कंपनी पर इतना गहरा असर पड़ा कि उसने बैंक्रप्सी डिक्लेयर कर दी। एंड दोस्तों, इसके बाद Hyundai मोटर ने Kia के इक्यावन परसेंट शेयर को एक्वायर कर लिया और अब Kia और भी ज्यादा स्ट्रांग होने लगा, जहां इसने कई बेहतरीन मॉडल्स को मार्केट में उतारा, जिसके चलते इसने लगभग दो डेकेड्स तक यूरोप और यूएस के मार्केट में राज किया। अब दोस्तों, Kia एक ऐसी हाईली कॉम्पिटिटिव मार्केट में एंटर करने का प्लान कर रही थी जहां जनरल मोटर्स और फोर्ड जैसे जायंट्स भी नहीं टिक पाए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं India की। यहाँ Kia मोटर्स ने जुलाई दो हज़ार उन्नीस में अपनी पहली कार Kia सेल्टोस को लॉन्च किया, जो कि एक मिड साइज एसयूवी थी। Kia मोटर्स के Indian market में एंटर करने के कुछ ही महीनों बाद पैंडेमिक का दौर शुरू हो गया। लोगों के कामकाज ठप हो गए, जिसका negative impact Indian automotive market पर दिखने लगा। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जहां पूरी की पूरी ऑटोमोटिव इंडस्ट्री भारी नुकसान में जा रही थी, वहीं Kia के रेवेन्यू में अस्सी परसेंट तक ग्रोथ नोटिस की गई।
लेकिन ये चमत्कार आखिर हुआ कैसे? दरअसल उस समय तक इंडियन कार मार्केट को पहले से ही Tata Mahindra, Maruti Suzuki, Honda और Hyundai जैसे बड़े प्लेयर्स ने डोमिनेट कर रखा था। ऐसे में Kia ने अपना हर एक स्टेप बहुत ही स्ट्रेटेजिकली लिया। इसने मार्केट में एंटर करने से पहले अपने गॉडफादर Hyundai की मदद ली। मार्केट को बहुत ही डीपली एनालाइज करने के बाद कंपनी को इसमें एक ऐसा गैप नजर आया जिस पर किसी भी कार मैन्युफैक्चरर का ध्यान नहीं गया था। असल में Kia ने देखा कि India में एक से बढ़कर एक लग्जरियस कार्स मौजूद तो थी, लेकिन उनके हाई प्राइस के चलते मैक्सिमम लोग उन्हें खरीद ही नहीं पाते थे और जो कार लोग अफोर्ड कर पा रहे थे उसमें प्रीमियम फीचर्स मौजूद थे ही नहीं। इन प्रीमियम फीचर्स वाली कार को ऑन करना लगभग हर यंगस्टर्स का सपना था, लेकिन कार का बजट उन्हें मात दे देता था। इन सारी चीजों को समझते हुए Kia ने 19 मई 2017 में अपनी सब्सिडरी कंपनी Kia India की शुरुआत करती है और आंध्र प्रदेश के अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में 536 एकर्स में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ओपन करती है, जिसकी कैपेसिटी एनुअली 3 लाख कार प्रोड्यूस करने की है और इसे बनाने के लिए कंपनी ने 12,900 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए थे। इसके 2 साल बाद यानी कि 2019 के अगस्त महीने में कंपनी ने अपनी पहली कार Kia सेल्टोस को मार्केट में लॉन्च किया, जिसके पहले ही दिन 6046 यूनिट्स की प्री बुकिंग्स हो गई थी। लेकिन कैसे एक ऐसी कंपनी जो अभी-अभी Indian market में एंटर की है, उसके लिए लोगों के बीच इतना क्रेज कैसे आया? तो दोस्तों इसका रीजन था एसयूवी। असल में वो एक ऐसा समय था जब लोग India में सेडान या हैचबैक को यूज करके उब चुके थे और तेजी से एसयूवीज की तरफ शिफ्ट हो रहे थे। इसी के चलते अगर हम 2017 से 2018 के बीच का डेटा देखें तो एसयूवीज की सेल्स में 30% का ग्रोथ हुआ था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली India में एसयूवी के बहुत ही मिनिमम ऑप्शंस अवेलेबल थे। ऐसे में Kia ने इसका भरपूर फायदा उठाया और अपनी पहली कार सेल्टोस को एक एसयूवी के रूप में लॉन्च किया। इसी के चलते इस कार के लॉन्च होते ही ये लोगों के बीच खूब ज्यादा पॉपुलर हुई और सिर्फ 4 महीनों के अंदर कंपनी ने सेल्टोस की 40,581 यूनिट्स को सेल कर डाला। अक्टूबर 2019 में Kia सेल्टोस ने विटारा ब्रेजा को पीछे करते हुए India की बेस्ट सेलिंग एसयूवीज के लिस्ट में अपना नाम दर्ज कर लिया था। Kia ने अपनी पहली कार लॉन्च करने के पहले ही साल में लगभग 1 लाख यूनिट्स को सेल कर लिया था, जो दूसरे साल बढ़कर लगभग 2 लाख के करीब पहुंच गया। याद रखें ये वो समय था जब दुनिया पैंडेमिक के दौर से गुजर रही थी और Tata, Mahindra या होंडा जैसे बड़े-बड़े प्लेयर्स डिमांड ना होने की वजह से अपने कार के प्रोडक्शन को कम कर चुके थे। लेकिन वहीं पर Kia धीरे-धीरे अपने प्रोडक्शंस को बढ़ाते ही जा रही थी। एंड दोस्तों इसी के चलते Kia ने 4 साल से भी कम समय में अपने कार्स के 5 लाख यूनिट से भी ज्यादा का सेल कर लिया था, वो भी India जैसे हाईली कॉम्पिटिटिव मार्केट में। ये इस सेगमेंट के हर बड़े प्लेयर्स के लिए हैरानी की बात थी कि कंपनी ने ये कमाल आखिर किया कैसे। तो आइए जल्दी से Kia की उन स्ट्रेटजीज को समझते हैं जिसके दम पर ये ब्रांड हम इंडियंस के दिलों पर राज करने में कामयाब हो पाया।
अब जैसा कि हमने जाना कि Kia ने अपनी पहली कार सेल्टॉस को साल 2019 में लॉन्च किया था, लेकिन इसकी प्लानिंग Kia ने तीन साल पहले ही शुरू कर दी थी। असल में इस कंपनी ने India में एंटर करने से पहले यहाँ की मार्केट पर एक्सटेंसिव रिसर्च किया, जिसमें कई मेजर फैक्टर्स को डीपली एनालाइज किया गया। इन फैक्टर्स में पहला था कंज्यूमर बिहेवियर। हम इंडियंस को कंफर्टेबल और प्रीमियम चीजें खूब पसंद है, लेकिन अगर वो बजट से ज्यादा बाहर हो तो फिर वो हमें हमारे मतलब की चीज नहीं लगती है। यही रीजन है कि कई बड़े जायंट्स जैसे कि जनरल मोटर्स, फिएट और फोर्ड, जो बाहर के देशों में तो काफी पॉपुलर हैं, लेकिन India में उन्हें बुरी तरह से फेलियर का सामना करना पड़ा। इनके फेलियर के रीजंस को समझने और Hyundai के डेटा को एनालाइज करने के बाद Kia इस नतीजे पर पहुंचा कि इंडियंस थोड़े से एक्स्ट्रा फीचर के लिए अपने बजट को थोड़ा सा ऊपर नीचे ले जा सकते हैं, लेकिन अगर प्राइस बहुत ही ज्यादा हाई हो तो फिर हम उस प्रोडक्ट की तरफ देखते भी नहीं। और इसे हम मोबाइल के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मोबाइल को खरीदते वक्त हमें पता है कि हमारा काम सिक्स जी बी रैम में चल सकता है, लेकिन दो हजार रुपए एक्स्ट्रा देकर हम खुशी-खुशी आठ जी बी वाला वेरिएंट खरीद ही लेते हैं। दोस्तों, Kia ने India में एंटर करते ही लगभग एक सौ साठ शहरों में तीन सौ उनतालीस टच पॉइंट्स बना लिए थे ताकि कस्टमर्स को समय पर सर्विस प्रोवाइड की जाए। इंडियन ऑटोमोबाइल के इतिहास में अब तक किसी भी कंपनी ने इतने बड़े पैमाने से शुरुआत नहीं की थी। इसको देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि कंपनी ने तय कर लिया था कि वो India में टेस्टिंग के लिए एंटर नहीं कर रहे, बल्कि उन्हें यहाँ लंबी पारी खेलनी है। अब किसी भी नई कंपनी का प्रोडक्ट जब हम खरीदते हैं तो एक बार दिमाग में जरूर आता है कि खराब होने के बाद इसके स्पेयर पार्ट्स आसानी से मिल पाएंगे या नहीं, स्पेशली जब हम कोई एक्सपेंसिव चीज खरीदते हो। लेकिन Kia ने हर चीज इतना स्ट्रेटेजिकली प्लान किया था कि लोगों को सर्विसेज के लिए माथापच्ची करने की बिल्कुल भी जरूरत थी ही नहीं। बड़ी संख्या में टच पॉइंट्स और आसान कस्टमर सर्विस की वजह से लोगों ने इस नए ब्रांड को एक्सेप्ट करने में जरा भी देरी नहीं लगाई। दोस्तों, मान लो जापान की कोई कार कंपनी है और उसकी एक कार वहां बहुत ही ज्यादा फेमस हो जाती है। ऐसे में मैक्सिमम कंपनी क्या करती है कि उसी मॉडल में थोड़े बहुत चेंजेस करके उसे अमेरिका, चाइना और India के मार्केट में लॉन्च कर देती हैं। फॉर एग्जाम्पल टोयोटा फॉर्च्यूनर, जिसे पहली बार दो हज़ार पाँच में साउथ अफ्रीका के अंदर लॉन्च किया गया था, ये इतनी ज्यादा पॉपुलर हुई कि इसे थोड़े बहुत बदलाव के साथ मिडिल ईस्ट, ऑस्ट्रेलिया और लैटिन अमेरिका के कुछ पार्ट्स में लॉन्च किया गया। और दोस्तों, India में भी ये इतनी फेमस है कि बच्चों से लेकर बूढ़ों तक की जबान पर फॉर्च्यूनर का नाम सुनने को मिल ही जाता है। इसके अलावा Hyundai Tucson, Nissan Kick और इन जैसे बहुत सारे कार मॉडल्स एग्जाम्पल हैं जो फॉरेन मार्केट में अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, तो इसीलिए इन्हें India में भी लॉन्च कर दिया गया। इवन अदर कंट्रीज के लिए Kia भी यही करता है, लेकिन India के लिए उसने अपनी इस स्ट्रेटजी को बदल दिया और पुराने मॉडल में थोड़े बहुत फेरबदल करके लॉन्च करने की जगह इसने Indian market के लिए एक बिल्कुल नई कार डिजाइन की, जिसे पूरी तरह इंडियंस के नीड्स के अकॉर्डिंग बनाया गया था।
Kia ने अपनी रिसर्च में अच्छे से एनालाइज कर लिया था कि इंडियंस को अपनी कार में चाहिए क्या, उसके फीचर्स क्या होने चाहिए और कार का प्राइस कितना रखना सही होगा। और दोस्तों इन्हीं सारी चीजों के बेसिस पर कंपनी ने सेल्टॉस को डिजाइन किया था, क्योंकि उनका मानना था कि अगर मार्केट में पहला प्रोडक्ट फेल हो जाए तो ब्रांड इमेज बहुत ही ज्यादा गिर जाती है और उसे वापस से ट्रैक पर लाने में कई सालों का समय लग जाता है। दोस्तों जब कंपनी ने देखा कि लोगों का झुकाव एक फीचर लोडेड कार की तरफ ज्यादा हो रहा है, तो ऐसे में उन्होंने अपनी कार में वर्ल्ड क्लास फीचर्स दिए जो बीएमडब्ल्यू या ऑडी जैसे लग्जरियस ब्रांड्स में ही देखने को मिलते हैं। इस कंपनी ने देश में बढ़ती पॉल्यूशन को देखते हुए अपनी कार में इनबिल्ट एयर प्यूरिफायर प्रोवाइड किया, साथ ही साथ panoramic sunroof, wireless charging, Bose sound system, 360 degree camera and और भी कई बेहतरीन फीचर्स को इंक्लूड किया। दोस्तों एक्चुअली सेल्टॉस में दो तरह के वर्जन आते हैं, जिसमें पहला है SP2 और दूसरा SP2i। SP2 को फॉरेन मार्केट के लिए बनाया गया था, जिसमें सेफ्टी को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई थी। लेकिन Kia को पता था कि हम इंडियंस कुछ हद तक सेफ्टी में कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार हैं, लेकिन फीचर्स हमें भरपूर चाहिए। इसी कंज्यूमर बिहेवियर को ध्यान में रखते हुए यहाँ की मार्केट के लिए SP2i को डिजाइन किया गया, जो काफी ज्यादा सफल भी हुई। दोस्तों किसी भी प्रोडक्ट के सफल होने के पीछे बाकी फैक्टर्स के साथ साथ उसकी प्राइसिंग का बहुत ही बड़ा रोल रहता है और ये चीज हमें Kia की सक्सेस में भी देखने को मिली। कंपनी ने अपनी पहली कार Kia सेल्टोस को नौ लाख उनहत्तर हजार रुपए के प्राइस पर लॉन्च किया था, जिसे एक एवरेज प्राइस माना जाता है। अगर हम Kia कार की प्राइस रेंज देखें तो वो 7.79 लाख से शुरू होती है और इनके स्टार्टिंग रेंज में भी आपको प्रीमियम फीचर्स मिल ही जाते हैं। अब जब हमें अफोर्डेबल प्राइस पर प्रीमियम प्रोडक्ट मिल रहा हो तो उसे इंडियन का सपोर्ट मिलना तो लाजमी है और इसी चीज का फायदा मिला Kia को। दोस्तों Kia का एम सिर्फ उन्हीं चीजों पर फोकस करना था जिन्हें कस्टमर्स एक्चुअल में चाहते थे, लेकिन इंडियन बायर्स अपनी कार में आखिर चाहते क्या हैं? जवाब है better mileage, better technology, better servicing और लो मेंटेनेंस। इसी चीज को समझते हुए Kia ने अपने एसयूवीज में हायर माइलेज प्रोवाइड किया, एग्जिस्टिंग ब्रांड से ज्यादा बेटर टेक्नोलॉजी दी, वहीं अपने कार्स पर 3 साल की वारंटी भी दी। दोस्तों Kia का मेन टारगेट इंडियन यंगस्टर्स हैं, जिन्हें फीचर लोडेड कार्स पसंद तो हैं, साथ ही ये व्हीकल के डिजाइन और लुक के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहते। इसलिए Kia अपने कार्स को इस तरह से डिजाइन करता है जो लुक्स के मामले में बाकी फोर व्हीलर्स को मात दे दे। यही रीजन है कि 100 में से 90 लोग इनकी कार्स के डिजाइन को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। अगर आप सड़क पर कई कार्स को एक साथ दौड़ते हुए देखेंगे तो उसमें Kia अपने यूनिक डिजाइन की वजह से आपका अटेंशन ग्रैब करने में जरूर कामयाब होगी। Kia cars की टाइगर नोज ग्रिल ना सिर्फ इसे एक एस्थेटिक लुक देती है, बल्कि ये कंपनी की एक ब्रांड इमेज बन चुकी है। अब दोस्तों जैसा कि हमने पहले ही बताया कि Hyundai के पास Kia के 51% शेयर्स हैं। असल में Hyundai India के सेकंड लार्जेस्ट कार मैन्युफैक्चरर है, इसका मार्केट शेयर 15% से भी ज्यादा है। इस कंपनी ने न सिर्फ India में अपने बेहतरीन पोजीशन को मेंटेन किया हुआ है, बल्कि दो इंडियन जायंट्स Tata और Mahindra को भी पीछे किया हुआ है। और ये सब पॉसिबल हो पाया है कंज्यूमर बिहेवियर की सही अंडरस्टैंडिंग से, जो कई सालों की मेहनत और रिसर्च के बाद कंपनी के हाथ लगी है। लेकिन लकीली Kia को ग्राउंड लेवल पर उतरकर चीजों को समझने की जरूरत नहीं पड़ी, बल्कि इसने Hyundai के डेटा से इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट का मूड समझ लिया था, जिसने कंपनी को इतनी तेजी से सक्सेस दिलाने में काफी मदद की।
दोस्तों, Kia के India में आते ही Hyundai ने उसे 150 डीलर्स का एक्सेस दे दिया था, जिससे कंपनी के पास लगभग 70% मार्केट का कवरेज बिना किसी एफर्ट के मिल गया। इतना बड़ा कवरेज किसी भी कंपनी के लिए स्टार्टिंग फेज में मिलना बहुत ही मुश्किल होता है और यहाँ तक पहुंचने में बड़े-बड़े ग्लोबल ब्रांड्स को डेकेड्स लग जाते हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि Kia की सक्सेस में Hyundai का एक बहुत ही बड़ा रोल रहा है। दोस्तों, Kia में आपको कई तरह के मॉडल्स मिलेंगे जो लोगों के रिक्वायरमेंट्स को एक्चुअल में पूरा करते हैं, चाहे आप दोस्तों के साथ ट्रैवलिंग कर रहे हो या फैमिली के साथ। Kia ने अपनी अलग-अलग मॉडल्स को शॉर्ट या लॉन्ग हर तरह की ड्राइव के लिए डिजाइन किया है। अभी तक कंपनी ने India के अंदर टोटल 5 व्हीकल्स को लॉन्च किया है, जिनमें सेल्टोस के अलावा कार्निवल, सोनेट, करेंस और EV6 शामिल है। और अच्छी बात यह है कि इन सभी कार्स को कस्टमर्स ने काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है। तो दोस्तों, ये थी Kia की वो कमाल की स्ट्रेटजीज जिनकी मदद से वो बहुत ही कम समय में इंडियंस की पहली पसंद बन गई। वैसे आपका फेवरेट कार का ब्रांड कौन सा है, हमें COMMENT करके जरूर बताएं। बाकी अगर आप जानना चाहते हैं कि भारत की सबसे फेमस बाइक मैन्युफैक्चरर हीरो और होंडा दोनों अलग क्यों हो गए, तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही।